तो गाइस बात करेंगे अब खुशपाल सिंह और दिलशेर सिंह के डायरेक्शन में बनी फिल्म मूसा जट को लेकर एक बार फिर से, जिसने कि आज चार दिन पूरे कर लिए है box office यानी कि गाइस थिएटर्स में। जी हाँ, बात करें फिल्म की लीडिंग कास्ट को लेकर तो लीडिंग कास्ट में नज़र आ रहे हैं जाने माने सिंगर सिद्धू मूसेवाला और इनके अलावा जो नज़र आ रहे हैं वो हैं याद ग्रेवाल और महावीर भुल्लर। वहीं गाइस अब बात करें फिल्म के कलेक्शन को लेकर तो सबसे पहले आपको बताता हूँ यार बजट क्या है इस फिल्म का, जिसका बजट निकल के आ रहा है एस्टिमेट वो है पाँच से आठ करोड़ के बीच का और ये डेब्यू फिल्म है सिद्धू मूसेवाला की। कलेक्शन की बात की जाए तो आपको बता दूँ आज इस फिल्म को रिलीज़ हुए चार दिन पूरे हो चुके हैं, जहाँ पर इस फिल्म ने पहले तीन दिनों के अंदर जो कलेक्शन किया वो हुआ था गाइस एक करोड़ अस्सी लाख रुपए। अगर बात करें चौथे दिन के कलेक्शन को लेकर तो चौथे दिन का जो कई कलेक्शन का एस्टिमेट लगाया जा रहा है रेटिंग के बेसिस पर प्लस जो अपडेट आ रही है हमारे पास उनके बेसिस पर, वो हो सकता है अप्रॉक्सीमेट चालीस लाख के आसपास। जिसके बाद जो इसका कलेक्शन हो चुका होगा वो हो गया होगा गाइज दो दिनों के अंदर अंदर दो करोड़ बीस लाख रुपए चार दिनों के अंदर, ना कि दो दिनों के। वो गलती से हो गया था यार, कोई बात नहीं, ठीक है। अगर बात करें अब हिट के वर्डिक्ट को लेकर, अगर इसको ना हिट का वर्डिक्ट वास्तव में हासिल करना है तो कम से कम इसे दस करोड़ का कलेक्शन करना होगा, जो कि मुझे नहीं लगता किसी भी कीमत पे ये फिल्म कर पाएगी। पहली बात डेब्यू फिल्म है, दूसरा जो कलेक्शन इसको करना था शुरुआती दिनों में ये कर चुकी है, इससे ज़्यादा ये फिल्म कलेक्शन नहीं कर पाएगी। मैक्स टू मैक्स से आने वाले दिनों में दो करोड़ का कलेक्शन और कर सकती है, जिसके बाद जो उसका बजट वो कलेक्शन हो पाएगा चार से साढ़े चार करोड़, और जो उसको वर्डिक्ट मिलेगा वो मिलेगा फ्लॉप का। मेरी ये राय है। बाकी गाइस आपकी थिंकिंग ओवरऑल क्या है इस फिल्म को लेकर, आपने देखी होगी, आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मेंशन करना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना, अदरवाइज़ पसंद ना आए तो डिसलाइक भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Thank you for watching, keep supporting, bye bye, take care.